नमस्कार आप देख रहे हैं आज तक आपके साथ मैं हूँ शुभांकर मिश्रा दोपहर के दो बज गए हैं साथ घंटे से उपर का वक्त हो गया मद्दान को लेकर और उत्तिर प्रदेश पे जो आकड़ा है वो 37 फीसद के पार जा चुका है पीली भीट से लेकर राइबरेली में याकड़ा 40 फीसद के पार जा चुका है और फिलहाल हम राइबरेली में मौझूद है वैसे तो विधान सबा की यहां पर 6 सीटे हैं लेकिन आज 5 सीटों में चौते चरण के मद्दे नजर वोट डाले जा रहे हैं उत्तिर प्रदेश की बात की जाए तो 9 जिलों में 69 सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं और पिछली बार 51 सीटे बीजेपी ने जीती थी लेकिन इस बार मुकाबला जो है वो कड़ा है जिस राय बरेली में हम मौझूद हैं ये राय बरेली भी इस बार बड़ा दल्चस चुनावी लेकर महौल बना रहा है क्योंकि अदिती सिंग यहीं राय बरेली सदर से विधायक बनी थी कॉंग्रिस पार्टी से लेकिन अब वो भारती जुनता पार्टी की प्रत्याशी है स्वामी प्रसाद मौरेन ने भी पाला बदला था और समाजवादी पार्टी से जो अमीदवार है उचाहार से मनुझ पंडे उनके साथ इस बार वो ताल ठोकते नजरा रहे है और उनका समर्थन कर रहे हैं और उन्हीं के सहारे समाजवादी पार्टी ये उमीद जता रही है कि इस बार यहाँ पर वो भी अच्छा परफॉर्म करेगी लेकिन सवाल यहाँ पर प्रतिष्ठा का है प्रतिष्ठा राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी को लेकर क्योंकि अमेठी में जब हार होती है उसके बाद सारी देश के निगाहें राइबरेली की तरफ जाती है और पिछली बार चौथे फेस की जो ये 69 सीटे हैं इसमें केवल दो सीटे ऐसी थी जो कॉंग्रेस के पास गई थी और ये दोनों राइबरेली से गई थी लेहाजा इस बार राइबरेली में सभी के निगाहें टिकी हुई है